जय हिंद साथियों। साथियों, आज का जो क्लास होगा वो होगा इकतालीसवां क्लास और चैप्टर रहेगा साथियों भारत के पर्वत। तो साथियों, पर्वत से रिलेटेड जितना भी सवाल रहेगा टोटल कंप्लीट कर दिया जाएगा, इसलिए आपको वीडियो स्किप नहीं करना है, शुरू से अंत तक देखना है और दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर करना है, ठीक है। तो बढ़ते हैं सवाल की और देखते हैं क्या सवाल दिया गया है, ठीक है। तो साथियों, ये पहला सवाल है, ठीक है, और इसमें दो चैप्टर को कवर करेंगे साथियों, ध्यान में रखिएगा, ये पहला चैप्टर है। सवाल है कि भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित जो पर्वत है वह कौन सा पर्वत है? तो भारत की उत्तरी सीमा पर जो स्थित पर्वत है साथियों वह है मेरा हिमालय, ठीक है। उत्तरी सीमा पर कौन सा पर्वत है? तो हिमालय स्थित है, ठीक है साथियों। हिमालय से मतलब पर्वत से रिलेटेड सवाल हर एक एग्जाम में एक से दो पूछा ही जाता है, ठीक है। तो आप वीडियो स्किप ना कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा, चैनल में नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम में जुड़ जाइएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है साथियों कि हिमालय पर्वत एक मुख्य प्रकार का क्या है? तो वलित पर्वत है। क्या है? वलित पर्वत है, ठीक है। आगे नेक्स्ट है, भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो गॉडविन ऑस्टिन। क्या है? गॉडविन ऑस्टिन, ठीक है। आगे नेक्स्ट है साथियों कि भारत में हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सा है? तो कंचनजंगा जो है वह क्या है? सर्वोच्च पर्वत चोटी है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? पर्वत श्रेणी जो नवीनतम है साथियों वह हिमालय, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है? तो कंचनजंगा जो है वो पर्वत शिखर है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय में कौन सी हिमालय की पर्वत चोटी असम में स्थित है? असम में जो स्थित है साथियों वह है नामाचाम्ब, नामाचावा रावे। कौन है? नामचावा रावे, ठीक है साथियों। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट है कि हिमालय की उत्पत्ति किस भू संपत्ति से हुई है? तो टेथिस से हुई है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, हिमालय का पाद प्रदेश, हिमालय का पाद प्रदेश किस नाम से जाना जाता है? तो शिवालिक के नाम से जाना जाता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, नंदा देवी जो स्थित है साथियों वह कहाँ है? उत्तराखंड में नंदा देवी स्थित है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, बद्रीनाथ जो अवस्थित है साथियों वह कुमाऊं हिमाचल में, कुमाऊं हिमालय में स्थित है साथियों बद्रीनाथ। आगे नेक्स्ट है, हिमालय में हिमरेखा निम्न के बीच होती है, तो कितना होता है साथियों? वह होता है पैंतालीस सौ से छः हजार के बीच में, ठीक है। पश्चिमी पैंतालीस सौ से छः हजार के बीच पश्चिमी में होता है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट, कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है? तो गॉडविन ऑस्टिन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, काराकोरम पर्वत श्रेणी का पूर्व नाम क्या है? तो कृष्णागिरी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय श्रेणी क्षेत्र में मिलने वाली संकीर्ण तथा अनुदैर्ध्य लंबी घाटियों को किस नाम से जाना जाता है? तो दून के नाम से जाना जाता है। ठीक है, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे छोटे घासों के मैदानों में जम्मू कश्मीर को क्या कहा जाता है? तो मर्ग कहा जाता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे छोटे घास के मैदानों को उत्तराखंड में क्या कहा जाता है? तो बुग्याल एवं पयार कहा जाता है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, सतलज एवं काली नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग है? तो वह कुमाऊं हिमालय है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, काली एवं तीस्ता, काली एवं तीस्ता नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रदेश विभाग है? तो नेपाल हिमालय का एक प्रदेश विभाग है, नेपाल हिमालय। ठीक है, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, किस हिमालय चोटी को सागर माथा कहते हैं? तो माउंट एवरेस्ट को सागर माथा कहते हैं। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों कि एडमंड हिलेरी तथा तेनजिंग नोर्गे द्वारा विश्व की सर्वोच्च पर्वत चोटी माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले किस वर्ष विजय प्राप्त की गई थी? तो उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदा देवी चोटी जो है वह कुमायूं हिमालय का भाग है। ठीक है, नंदा देवी चोटी। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय पर्वत की एक श्रेणी आराका आराकानोयामा कहाँ स्थित है? तो म्यांमार में स्थित है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी कौन सी है साथियों? तो गॉडविन ऑस्टिन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, कुल्लू घाटी की पर्वत श्रेणियों के बीच है तो धौलाधार तथा पीर पंजाल के बीच स्थित है। ठीक है, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, उत्तराखंड का सबसे ऊंचा जो पर्वत शिखर है वह नंदा देवी है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ है तो कहाँ से हुआ है? तो सेनोजोइक से हुआ है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिमालय का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कंचनजंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो सिक्किम में स्थित है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो अरावली है सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी। आगे नेक्स्ट है साथियों, भारत में कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक राज्य में फैली हुई है? तो अजंता में फैली हुई है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सबसे प्राचीन वलित पर्वत वाला पर्वतमाला जो है वो कौन सी है? तो अरावली है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? तो कहलाता है साथियों गुरु शिखर कहलाता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, पश्चिमी घाट क्या है? पश्चिमी घाट एक भ्रूस कगार है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पर्वतमाला को सह्याद्री नाम से भी जाना जाता है? तो पश्चिमी घाट को जाना जाता है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी है, तो अनाईमुडी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, पूर्व घाट एवं पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का सम्मिलन स्थल जो है वह नीलगिरी पहाड़ी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों, भारत के सबसे दक्षिण भाग में स्थित पहाड़ियाँ कौन सी है? तो कार्डियम करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व घाट पूर्वी घाटी पर्वत श्रेणी का जो सर्वोच्चम शिखर है साथियों वह कौन है? तो महेंद्रगिरी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कार्डेमम पहाड़ी जो अवस्थित है साथियों वह केरल में है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, गिरनार पहाड़ी कहाँ स्थित है साथियों? तो गिरनार पहाड़ी जो है वो गुजरात में है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, गारो खासी और जैन जयंतिया पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? तो मेघालय में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है? तो अन्नामुड़ी सबसे ऊंची चोटी है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों, भारत एवं म्यांमार के बीच सीमा निर्धारण करने वाली तीन पर्वत श्रेणियां हैं, तो कौन कौन सी है? पहला है खासी, दूसरा है पटकोई तथा तीसरा है अर्का नयोमा, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी जो है वह है पारसनाथ, ठीक है। आगे नेक्स्ट है साथियों, धूपगढ़ चोटी स्थित कहाँ है? तो सतपुड़ा रेंज में धूपगढ़ चोटी स्थित है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरावली श्रेणियाँ किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदा देवी शिखर जो स्थित है वो उत्तराखंड में है, नंदा देवी शिखर। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय की ऊंची चोटी कंचनजंगा कहाँ स्थित है? तो वह सिक्किम में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, टू के के टू सॉरी के टू के बाद भारत में कौन सी द्वितीय सर्वोच्च पर्वत शिखर है? तो कंचनजंगा है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है साथियों कि हिमालय के सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? तो 8848 मीटर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोडाई कनाल किस पर्वत शिखर पर स्थित है? तो पालनी में स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, किस राज्य में सबरीमाला स्थित है? तो केरल में सबरीमाला स्थित है। आगे नेक्स्ट है, उत्तर पश्चिम में स्थित पर्वत कौन है साथियों? तो अरावली है उत्तर पश्चिम में स्थित। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, सह्याद्री क्षेत्र श्रृंखला के नाम से जाना जाता है तो कौन है? तो पश्चिमी घाट करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, गुरु शिखर किस राज्य में स्थित है साथियों? तो राजस्थान में है गुरु शिखर स्थित। आगे नेक्स्ट है कि सेवराय पहाड़ियाँ कहाँ अवस्थित है? तो तमिलनाडु में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहाँ पूर्वी घाट पूर्व पश्चिमी घाट मिलने पूर्व पश्चिमी घाट मिलते हैं साथियों, कहाँ कौन सी पहाड़ियाँ स्थित है? तो नीलगिरी पहाड़ियाँ स्थित है, ठीक है। आगे नेक्स्ट है, नर्मदा एवं तापी नदियों के मध्य जो स्थित है वह सतपुड़ा पहाड़ियाँ स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली जो चोटी है वह है सोडी, कौन है? सोडिल पीक, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से पर्वत हिमालय श्रृंखला का एक अंग नहीं है? तो अंग जो नहीं है साथियों, अरावली अंग नहीं है, ठीक है। आगे नेक्स्ट है, हिमालय की सबसे पूर्व चोटी कौन सी है? तो नाम चाब्राव, कौन है? नाम चाब्राव जो है वो सबसे पूर्व चोटी है, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर। नेक्स्ट चैप्टर साथियों, पहला चैप्टर कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट चैप्टर, नेक्स्ट है भारत के पर्वतीय दर्रे। दर्रे से रिलेटेड भी एक सवाल पूछा था साथियों, इसलिए आप वीडियो में अंत तक बने रहिए। देखिए पहला सवाल, पहला है, आर्यों ने भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश किया था? तो खैबर दर्रे से होकर प्रवेश किया था, ठीक है। आगे नेक्स्ट है कि हिमाचल प्रदेश में स्थित जो दर्रा है वो उस दर्रा को क्या बोला जाता है? तो सिपकी ला कहा जाता है। हिमाचल प्रदेश का दर्रा जो स्थित है वो उसको सिपकी दर्रा कहा जाता है। नेक्स्ट है, जहवार सुरंग नाम किस प्राकृतिक पर्वत दर्रे को दिया गया है साथियों? तो बहिनी नाल दर्रा को दिया गया है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, पपली घाट दर्रा किस पर्वत भाग में स्थित है? तो अरावली में है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जोजिला दर्रा जो जोड़ता है वह श्रीनगर और लेह को जोड़ता है। आगे नेक्स्ट है, पालघाट दर्रा किन दो राज्यों को जोड़ता है? तो केरल और तमिलनाडु को पालघाट दर्रा जोड़ता है, ठीक है। आगे नेक्स्ट है साथियों, तुजू दर्रा भारत को किस देश से जोड़ता है? तो म्यांमार से जोड़ता है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आगे कि नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो सिक्किम में नाथुला दर्रा स्थित है, ठीक है। आगे नेक्स्ट है, बोमडीला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जोजिला दर्रा किस राज्य में है साथियों? तो जम्मू कश्मीर में जोजिला दर्रा स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सा दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है? तो नाथुला और जेलेपला दर्रा जो है वो सिक्किम में स्थित है, ठीक है। आगे नेक्स्ट है, जम्मू क-, जम्मू से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है? तो बही बहनी हाल से होकर गुजरती है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पर्वतीय दर्रे से होकर भारतीय तीर्थयात्री मानसरोवर झील तथा कैलाश पर्वत चोटी के दर्शन हेतु जाते हैं? तो माना दर्रा से होकर जाते हैं, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टो-, टोगुप दर्रा भारत को किस देश से साथ जोड़ने वाला पर्वतीय मार्ग है साथियों? तो मयान मार्ग करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, खैबर का दर्रा कहाँ है? तो पाकिस्तान में है खैबर का दर्रा। आगे नेक्स्ट है, पालघाट दर्रा किनके मध्य स्थित है? तो नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के मध्य स्थित है, ठीक है। आगे नेक्स्ट है, बुर्जिल तथा जोजिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो जम्मू कश्मीर में है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, अंतिम चैप्टर का, ये नेक्स्ट चैप्टर का अंतिम सवाल कि निम्नलिखित दर्रे में से किसमें, निम्नलिखित दर्रे में से किससे होकर लेह जाने का रास्ता है? तो जोजिला दर्रा से होकर लेह जाने का रास्ता है, ठीक है। तो साथियों टोटल दो चैप्टर कंप्लीट हुआ, ठीक है। तो दोनों में करीब से करीब टोटल जो सवाल था साथियों वो टोटल अस्सी सवाल था, ठीक है, अस्सी सवाल था, टोटल कंप्लीट हो गया। कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।